अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी shaljam gosht ki recipe. ये रेसिपी खाने में काफ़ी मज़ेदार लगती है और इस रेसिपी को आप मक्के की रोटी, बाजरे की रोटी या चावल के आटे की रोटी या रोटी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो खाने में काफ़ी मज़ेदार होती है रेसिपी और फटाफट हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। इस रेसिपी को मैंने किस तरीके से बनाया है। तो ये मैंने ढाई किलो शलजम लिए हैं और ढाई सौ ग्राम मैंने इसे पालक ऐड किया है। इसे बारीक बारीक काट लेंगे और अच्छे से इसे धो लेंगे क्योंकि इसमें काफ़ी मात्रा में मिट्टी होती है, किरकिरापन नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से धो के मैंने छन्नीदार बर्तन में रख लिया है। ये सात आठ मैंने हरी मिर्ची ली है, दो बड़े साइज़ की प्याज ली है और ये मैंने एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और दो तीन मैंने तेज़ पत्ता लिया है। और ये मैंने एक चम्मच पिसी हुई मिर्ची, एक चम्मच पिसा हुआ धनिया, आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच मैंने इसमें नमक लिया है। और नमक और मिर्ची आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और कुकर में हम सारे जो शलजम काट के रखे थे ऐड कर देंगे। अब सारे शलजम ऐड कर दिए हैं, मैं इसका ढक्कन लगा दूंगी और हाई फ्लेम पे एक सीटी आते ही मैं फ्लेम जो है लो कर दूंगी। लो फ्लेम पे एक सीटी और आने दूंगी। ये मैंने 500 ग्राम आधी किलो गोश्त लिया है और गोश्त को मैंने अच्छे से धो लिया था, छन्नीदार बर्तन में रख लिया था जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। और मैंने गोश्त में जितने भी मसाले लिए थे, प्याज, मिर्ची, सूखे मसाले, सारे मैं एक साथ ऐड कर दूंगी। और इसमें मैं डाल दूंगी एक चम्मच सरसों का तेल। अगर आप रिफाइंड यूज़ करते हैं तो रिफाइंड भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम जो है अभी आपको हाई रखनी है। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। एक कप मैं इसमें पानी डालूंगी और फ्लेम जो अभी हाई रखनी है, ढक देंगे हम। जैसे ही पकने लगेगा फ्लेम लो कर देंगे। पंद्रह से बीस मिनट में इसे पकाऊंगी, अच्छे से हमारा गोश्त जो है फ्राई हो जाएगा। अब कुकर भी हम खोल के देख लेते हैं, अच्छे से हमारा जो शलजम है गल चुका है, देख सकते हैं। अब इसे मैं अच्छे से घोट लूँगी। अगर आपके पास चम्मच है तो चमचे से भी आप इसे घोट सकते हैं। तो दस से पंद्रह मिनट हमें इस तरीके से करना है जैसे कि हमारे जो शलजम है अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। लगता है ना जैसे हमने सालन बनाया तो उसमें पानी अलग और शलजम अलग दिखते हैं, तो वैसा नहीं दिखेगा। अब देख लेते हैं हमारे गोश्त भी जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे पहले अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से हमें चला लेना है जिससे कि मसाले जो है आपस में बिल्कुल मिक्स हो जाए। अब मैं इसे गोश्त को जो है ट्रांसफ़र कर लूँगी कुकर में।
और जिस मसाला हमने जिसमें फ्राई किया था गोश्त, उसी में थोड़ा सा पानी लेके हम इसमें ऐड कर देंगे। अभी अच्छे से हमारा मिक्स हो चुका है। अब इसका मैं ढक्कन लगा दूँगी। एक सीटी आते ही फ्लेम लो कर दूँगी और लो फ्लेम पे मैं दो सीटी और आने दूँगी, जिससे हमारा गोश्त जो है अच्छे से गल जाएगा। तो देख सकते हैं दो सीटी भी आ चुकी है। मैंने ढक्कन खोल के इसमें डाल दूँगी हरा धनिया। हरा धनिया मैंने जो डाला है एक मुट्ठी भर के डाला है, क्योंकि हरा धनिया में कंजूसी ना करें, क्योंकि सर्दी है, हरा धनिया तो काफ़ी मार्केट में बहुत मिलता है। तो इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हरा धनिया डालने से खुशबू काफ़ी अच्छी आती है और जायका बहुत ही बढ़िया पड़ता है। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दो मिनट तक लो फ्लेम पे मैं इसे और पकने दूँगी, ताकि हरा धनिया का फ्लेवर हमारे सालन में अच्छे से आ जाए। तो अब सालन हमारा हो चुका है shaljam gosht. अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे कि मेरी नई वीडियो आपको मिलती रहे। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर इंजॉय कीजिए। सर्दी में तो काफ़ी अच्छी लगती है ये रेसिपी। तो इस रेसिपी को आप मेरे फीडबैक में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। तो देख लेते हैं हम जैसी बोटी भी तोड़ के कि बोटी हमारी गली है या नहीं। देख सकते बिल्कुल अच्छे से हमारी बोटी भी गल चुकी है। तो आपको हमारे रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और चटपटा लेके। तो ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।